देखिए, Bihar के स्कूलों में बच्चों का यानी छात्र छात्राओं का बैग में पिस्टल लेकर स्कूल जाना इतना नॉर्मल हो चुका है, इतना आम हो चुका है कि आए दिन ऐसी खबरें Bihar के अलग-अलग जिलों से सामने आती रहती हैं। आखिरी खबर हमने आपको बताया था कि Bihar के अरवल जिला में किस प्रकार से दो छात्राएं अपने बैग में पिस्टल लेकर स्कूल पहुंच जाती हैं। इससे पहले भी हमने आपको बैग में पिस्टल लेकर जाने की कई खबरें आपको बताई है और इसी क्रम में एक बार फिर से हम आपको एक ऐसी खबर बताने वाले हैं जिसको सुनने के बाद आप ये सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि आजकल के बच्चे आखिर किस दिशा में जा रहे हैं, उनकी मानसिकता कैसी हो गई है, उनकी प्रवृत्ति कैसी हो गई है, वो क्या सोच रहे हैं, क्या देख रहे हैं, क्या कर रहे हैं, अपने आसपास कैसे लोगों के साथ उठ रहे हैं बैठ रहे हैं कि स्कूल में यानी कहा जाता है कि विद्या के मंदिर विद्यालय में वो कॉपी किताब की जगह पिस्टल लेकर स्कूल जा रहे हैं। आपको बता दें कि गया जिले के शेरघाटी के चेरकिढ़ी हाई स्कूल में सोमवार को 9वीं कक्षा का एक छात्र स्कूल में देसी कट्टा लेकर पहुंच गया। इस दौरान छात्र से कट्टा छीनकर क्लास के दूसरे बच्चों और स्थानीय लोगों ने पुलिस को सुपुर्द, सुपुर्द कर दिया। हालांकि छात्र पुलिस व ग्रामीणों को चकमा देकर भागने में सफल भी रहा। इस मामले में पुलिस ने जांच शुरू कर दी है। शेरघाटी के थानेदार अजीत कुमार ने बताया कि चेरकिढ़ी हाई स्कूल में 9वीं कक्षा के एक छात्र के पास एक देसी कट्टा मिलने की जानकारी देते हुए ग्रामीणों ने हथियार और आवेदन पुलिस को दिया है। पुलिस के पहुंचने के पहले ही बच्चा वहां से भाग गया था। विद्यालय के वर्ग शिक्षक यानी क्लास टीचर प्रभाकर कुमार ने बताया कि जब वह बच्चों को क्लासरूम में पढ़ा रहे थे उसी समय गांव के कुछ लड़के हल्ला करते हुए क्लासरूम में घुस गए और बच्चों को उसके बैग के साथ लेकर बाहर चले गए। बाद में स्कूल के बाहर बताया गया कि बच्चे के बैग में कट्टा रखा हुआ था। ग्रामीणों ने खुद पुलिस को फोन कर बताया और उसे उनके हवाले कर दिया। विद्यालय के हेडमास्टर ट्रेनिंग के लिए पटना गए हुए थे। इधर शेरघाटी के बीआरपी अभय कुमार ने बताया कि चेरकिडीह हाई स्कूल में सीआरसी केंद्र भी है। वहां छात्रों की परीक्षा का मूल्यांकन चल रहा था। जब वह विद्यालय पहुंचे तो ग्रामीणों की भीड़ जुटी थी और पुलिस भी मौजूद थी। यह पता नहीं चला कि बच्चे के बैग से देसी कट्टा क्लासरूम के भीतर या स्कूल के बाहर मिला है। बता दें कि Bihar में पिछले दो महीने के भीतर छोटे बच्चे द्वारा स्कूल में हथियार लेकर आने की यह दूसरी, तीसरी, चौथी घटना है। इससे पूर्व इकतीस जुलाई को सुपौल के त्रिवेणीगंज के एक स्कूल में छह सात साल के बच्चे के पास मौजूद पिस्टल से गोली चलने के कारण तीसरी कक्षा का एक छात्र घायल हो गया था। इसके अलावा ऐसी कई खबरें सामने आती रहती है। हमने वीडियो की शुरुआत में ही बताया कि किस प्रकार से अरवल जिले के एक स्कूल में क्लास की दो लड़कियां, दो छात्राएं अपने बैग में पिस्टल लेकर पहुंचती हैं। इससे पहले एक और बच्चा पिस्टल लेकर पहुंचा था, बाद में जांच की गई तो पता चला कि वो पिस्टल की तरह दिखने वाला एक खिलौना था। और इस बार फिर 9वीं कक्षा का एक बच्चा जो गया जिले के एक स्कूल में पढ़ता है वो अपने बैग में पिस्टल लेकर जाता है और इस बात की जानकारी ग्रामीणों और स्कूल के लोगों ने जब पुलिस को दी तो वह बच्चा पुलिस को और ग्रामीणों को चकमा देकर फरार भी हो जाता है। बाकी आप ऐसी खबरों पर क्या कहिएगा, आजकल के बच्चों पर क्या कहिएगा, अपनी राय बताइएगा। वीडियो को समाप्त करते हैं, मिलते हैं नए वीडियो में। आप देख रहे थे Sach Talks, मैं थी आपके साथ डॉली पांडे। धन्यवाद।